चंडीगड मनी माजरा की इंद्रा कॉलोनी में बीते कई वर्षों से स्ट्रीट लाइट ना होने से अस्थानिये लोगों में भय का महौल बना रहता था अस्थानिये निवासियों ने इसकी शिकायतें पहले भी पार्षदों को दी पर समस्या जस्के तस रही उसके बाद इस समस्या को अस्थानिये लोगों ने वार्ड चार की पार्षद सुमन शर्मा के सामने रखा सुमन शर्मा ने भी लोगों को पूरा आश्वाशन दिया था कि जल्द समस्या दूर होगी और इसका शुबारंब आज पारशद ने कर दिखाया इस मौके पर मीडिया से बात चीत करते वे पारशद सुमन शर्मा ने कहा कि इंद्रा कालोनी के बलाकों में और बलाकों के साथ साथ मौझूद पतली गलियों में लाइट लगने के कारे की शुरुआत की गई और EWS के मकानों में इसका शुबारंब किया गया सुमन ने कहा हम लोगों की समस्या का हल करने के लिए पारशद बने हैं वार्ड में ऐसे और भी कई कारे हैं जिनका जल्द ही शुबारंब होगा और वार्ड चार को चंडीगड का नंबर वन वार्ड बनाना मेरा मकसद है इस उसर पर चंडीगड नगर निगम के S.E. कृष्णपाल, X.N. कुलदीप, J. आदी सभी बिजली विभाग के अधिकारीगड और टीम सुमन से महावीर शर्मा, सोनू शर्मा, हर्स शर्मा, रभी पासवान, राजिव गोडियाल, पवन खीची, पवन शर्मा, श्री निवास काला, असोक कोली, मनोज सुकला, जै भाई, मोहित मोर, शुभास शर्मा, राकेश शर्मा, नसीब शमशाद बानो, अजय, अनीता एसवाल, आ साहिल, राजकुमारी और रावत आदी सब उपस्तित रहे, देखें चंडीगर से अजीत जा की रिपोर्ट शुमन सर्मा, शुमन सर्मा जी जिस तरह के से आज स्ट्रीट लाइट का आइस किया है, क्या कुछ कहेंगे, सबसे पहले तो आप सभी को मेरा हाँ जोड के नमस्कार, और हमारा जो ये आज काम स्टार्ट हुआ है, बीजली का स्ट्रीट लाइट लगवाने का, ये 84 ब्लोक अगर किसी को काम पड़ता, किसी ने बाहर लाइट लगाई हुई, तो बस वो अपने लिए 5 या 10 मिनटी ओन करता था, फिर वो ये अंधेरा हो जाता था, सबसे पहले कांसलर बनते ही, हमारे पास अनीता जी और निहाल जी आए, उन्होंने अपना मांग पत्र हमें दिया, और एक समस्या समाधान टीम की तरफ से भी हमें मांग पत्र मिला, तो हमने सबसे पहले इस पे एक्शन लिया, कि जब जहां पे अंधेरा रहता है, सबसे पहले हम अपने वाड में उजाले का काम करें, और आज हमारा ये काम का सुबारम भी हो गया है। अपने पूरे नगर निगम डिपार्टमेंट का, हमारे कमिशनर मैडम का, जीप साब का, और जो हमारे सी साब क्रिशन पाल जी का, और हमारे एक्शन कुलदीप जी का भी, और हमारे स्टियो साब राजदीप जी का, और हमारे जेई पुनीजी का, पूरे डिपार्टमेंट कंचा मनेंद्ध करना चाहती हूं जिन让你 मारा आज इस वार में उजाले के काम से स्टार्टिंग पहले भी मेरा सबसे पहले टेंडर लगा था वह वीजली का ही लगा था और एक बार फिर से हमारे इस ब्लोक में लाइट का कामस्ट होने जा रहा एक बार फिर से नगर निगम डिपार्टमेंट का बहुत-बहुत धन्यवाल जो रात के समय अंदेरा था वो अब उजाले की और बढ़ रहा है उसका आज शुबारम भी किया है पार्शत द्वारा हमारे साथ मोजूद है और इंडिया मनिमाजब वैलफेर पार्शत हर पार्शत हर पांच साल बाद बदलता पर जो काम करा रहा है पबल्क दे कहने थे उन्हान वे इसलिए फैदावा के थोड़ा ही दिन पहले इते बहुत सारे गडियां दा नुक्सान होया इनने वो गडियां दे नुक्सान दे एवज में एके बंदोबस्त किताव स्टीट लैट हर जगा हुए जित्थे के पबल्क दियां गडियां खार दियां स्कूटर खार दा नाईदी चोरी हुए नाईदा नुक्सान हुए एनना सुमन जीदा बहुत तनवाद या इनने कम जारी की तावा और फते भी करंगे और शुक्रिया इनना दा भार बार माई ही जालते करते हैं यहां के लोगों से भी बाचित करना चाहेंगे आपके एरिया में स्टीट लाइट लगनी जा रही हैं तो इसको लेकर क्या कहेंगे हमारे एरिया में स्टीट लाइट लगनी ज है और उन्होंने जल्दी इस पर संग्यान लिया और आज यह काम की ठ्गेंगे आप काफी दिनों सबसे पहले मैं अपने वाड के पार्षत सुमन अमिश्यर्मा का धन्यवाद करूंगा जिन्हों ने ये काफी समय से जो इंद्रकलोनी की प्रोब्लम बनी हुई थी कई क्रिमिनल लोग जो शरारती ततव हैं वो अंधेरे का फैदा उठाकर कई क्राइम हो रहे थे जैसे स्नैचिंग वह रहा हो जाती थी स्नैचिंग करके वह यहाँ पतली पतली गलियां हैं चोटी गलियां हैं जहां से बहुत ज़्यादा अंधेरा रहता है और वहें से वह उस अंधेरे का फाइदा उठाकर वहां से आख में चोली के वहां से निकल जाते थे तो मैं बहुत धन्यवाद करूँगा अपने नगर निगम का और बहुत धन्यवाद करूँगा अपनी वाड की पार्षट सुमन अमिश शर्मा का जिनों ने ऐसा कारे किया जो अब तक किसी ने किया नहीं मैं सबसे पहले तो अपनी वाड की सुमन अमिश शर्मा जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि बाकी यह मांग जो थी जब से कलोनी बसी हुए सारे जानते कि बहुत साल हो गया इसको और बहुत पिछे थी यहां अंदेरे का पैदा लेते थे लोग क्योंकि यह थोड़ा सलम में रिया आता है यह मांग कहीं सालों से थी तो हमारी बहन अनिता अस्वाल ने पांच तीन दोहजार बाइस को एक मांग पत्र दिया था कॉम्निटी सेंटर में जिसका कि आज मैडम सुमन अमित सर्मा और उनकी टीम की तरफ से जो है यह आज सुबारम हो रहा है लोगों को लेट मिलेगी उसके बाद हौल भी काम होएंगे लेकिन सबसे पहले यह है कि लेट होनी चाहे जिसे की अंदेरा चटेगा तो सारा कुछ चट जाएगा ठीक है कि नहीं है यहां की पार्शत जो है अमादमी पार्टे की अंदेरा नहीं रहने देगी जिसका लेकर आज सुबारम किया है करीबन दस लाग की लागत से जो है यह पूरे इंदरा कलोनी की बात करें तो 170 के करीब स्रीट लाइट लगेगी चंडिगर से इतलिन मर्बल, कटनी मर्बल, all Indian and imported green eyes, Haryana Marble Store, Marble Market, Saragpur, Chandigarh For more information, call 988-8432-636-998818-8801